क्या आपको ऐसे जाम का कुकीज़ बनाना है? तो चलिए शुरू करते हैं। Welcome to Orange Multi Venture. आज एक पूरा प्रोसेस देखते हैं कि कैसे कुकीज़ बनाते हैं। पहले लिया है एक किलो बटर लिया है। ध्यान में रखिए, बिना नमक वाला बटर होना चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने लिया है मार्गरीन एक किलो। आप सोच रहे होंगे ये मार्गरीन क्या है, तो ये रेडीमेड मिल जाता है मार्केट में। एक टाइप ऑफ बटर होता है, एक टाइप ऑफ डालडा जैसा हो जाता है या घी जैसा होता है, पर ये रेडीमेड आपको मिल जाता है। ये एक किलो है। ये दोनों का मिक्सचर जो है हमको डालना है प्लेनेटरी मिक्सर के बाउल के अंदर, और आपको फ्लैट बीटर लगाना है। ध्यान में रखिए, आपको फ्लैट बीटर जो अटैचमेंट है वही लगाना है। उसके बाद आपको डालना है 1400 ग्राम आइसिंग शुगर, ये भी आपको रेडीमेड मिल जाता है। उसके बाद आपको बाउल ऊपर करना है। बाउल ऊपर करने के बाद ये आइसिंग शुगर जो है वो उड़ सकता है, इसके लिए आपको पहले स्पीड पे, जितना जो स्लो स्पीड है उसके ऊपर आपको मशीन चालू करना है। तो इसको मिक्सिंग होने दीजिए, प्रॉपर मिक्सिंग होगा फर्स्ट स्पीड पे। तो धीरे धीरे देखेंगे कि इस ये प्रॉपर मिक्सिंग हो जाएगा। फिर आपको डालना है 400 सौ एम एल मिल्क। धीरे धीरे डालना है आपको, एक साथ एकदम नहीं डालना है, आपको धीरे धीरे डालना है। और मशीन का स्पीड चेंज करने के बाद आपको ये धीरे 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 मिल्क उसमें मिक्सिंग करना है। अभी ये मिक्सिंग करना है आपको, इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने तक, जैसे आपको वाइट कलर का हो जाएगा तब तक आपको ये करना है, मिक्सिंग करना है। उसके बाद इसमें डालना है धीरे धीरे घुमाते वक्त वैनिला एसेंस डालना है एक टेबल स्पून। वैनिला एसेंस से आपका मार्गरीन का, बटर का जो स्मेल रहता है वो निकल जाता है, कम हो जाता है और वैनिला का एसेंस आ जाता है उसमें। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मशीन का स्पीड स्लो से फास्ट करेंगे, जिससे क्या होगा कि ये जो स्ट्रक्चर है पूरा ये मलाई जैसे हो जाएगा। तब तक आपको देखना है कि ये मलाई जैसे हो। उसके बाद आपको मशीन रोकना है। उसके बाद आपको इसमें मिक्सिंग क्या करना है, आपको लेना है 2600 ग्राम का मैदा, 200 ग्राम मिल्क पाउडर, उसके बाद आपको डालना है इसमें क्रस्टर्ड पाउडर 100 ग्राम, उसके बाद आएगा कोकोनट पाउडर 200 ग्राम। आप रेसिपी लिख लीजिए। उसके बाद ये पूरा का पूरा मिक्सर आपको बाउल के अंदर डालना है, जैसे कि हम लोगों ने पहले ही मिक्सिंग किया था। वो धीरे धीरे आपको पूरा का पूरा उसमें मिक्सर डालना है। ये सब अभी तक पूरा मिक्सिंग नहीं हुआ है तो आपको फर्स्ट स्पीड पे, जो स्लो स्पीड है उस पे ही आपको मिक्सिंग करना है प्रॉपर। मैदा डालने के बाद ये स्लो में ही चलाना है। देखते ही देखते आपका मिक्सचर ऐसे तैयार हो जाएगा। अगर ऐसे तैयार होने के बाद आपको एक बार चेक करना है हाथ से, ओके है। उसके बाद आपको ये बाउल नीचे रख करके आपको टूल निकालना है और उसके बाद बाउल जो है आप वर्किंग टेबल के ऊपर लीजिए, जिससे पूरा का पूरा डो अपने को बाहर निकालना है कुकीज़ का। और ये ध्यान में रखिए, ये एक घंटे के बाद बनाना है, तुरंत आपको कुकीज़ नहीं बनाना है ये। आप ये मिक्सचर या डो जो भी है, ये आपको तुरंत नहीं बनाना है, ये आप थोड़ा ठंडा करके एक घंटे के बाद बना सकते हैं और आप या कल भी बना सकते हैं, पर तुरंत आपको नहीं बनाना है। इसको इस प्रकार से आपको धीरे धीरे करना है। कुकीज़ का डो कभी भी मसले ना, ये ध्यान में रखिए, उसको प्यार से ही आपको हैंडल करना है। तो आप देखिए कि मैं जैसे कर रहा हूँ, उस हिसाब से ही आपको करना है। आपको इसको मसाला नहीं है, जैसे कि हम लोग ब्रेड, पाव, बटर, खारी का जो मसलते हैं, वैसे इसको बिल्कुल भी नहीं मसलना है। एक घंटे के बाद ये लगभग रेडी हो जाता है तो आप इसका कुकीज़ बना सकते हो। आप कल भी बना सकते हो, पर ठंडी जगह पे रखना है आपको, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो थोड़ा सा डो ले लिया हम लोगों ने, उसमें से थोड़ा सा रोलिंग करेंगे, जिससे कुकीज़ बनाने के लिए हमको इजी रहेगा। उसको कटिंग कैसे करना है, कैसे करना है, वो मैं भी आपको दिखा रहा हूँ। हल्का सा मैदे का छिड़काव करने के बाद उसके ऊपर हम लोग रोल करेंगे डो का, जो हम लोगों ने बनाया है वो वाला। उसके बाद अच्छे से रोल करने के बाद बीच में से जितना हम लोग हैंडल करेंगे उसमें से हम लोगों ने तोड़ दिया है बीच में से। अभी फिर से प्रोफेशनल तरीका बता रहा हूँ ये सब मैं आपको। उसके बाद डो कैसे तोड़ते देखें, थोड़ा सा लिया, हमारे हाथ में एक अंदाज आ जाता है तो उस हिसाब से आपको लेके तोड़ना है। और फिर ये ऐसे ही धीरे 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 ऐसे गोले जो बनेंगे वो हाथ से आपको गोले बनाने हैं। तो ये एकदम परफेक्ट और फिनिशिंग के साथ आपको दिख रहा है। उसके बाद यही पूरा का पूरा राउंड जो गोले हैं वो हमको रखना है ट्रे में। धीरे धीरे रखना है जिससे वो दबे ना और एक डिस्टेंस मेंटेन करके आपको रखना है। यही प्रोफेशनल तरीका है और यही इजी वे है आपको कुकीज़ बनाने के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, मैदा लेना है और एक उंगली में आपको मैदा लगाना है थोड़ा सा। उसके बाद उसको आपको कुकीज़ को ऊपर से दबाना है। मैदा क्यों लगाया हमने? क्योंकि वो कुकीज़ का डो हमारे हाथ को चिपके ना। ये हाथ से दबाने का आपको बिल्कुल आसान और सही तरीका है। आपको किसी भी मोल्ड की ज़रूरत नहीं है, आपके हाथों की सिर्फ आपको ज़रूरत है और ये इजी वे है, सबसे बेस्ट है। इसी तरह से मैंने सब कुछ जितने बनाए थे कुकीज़ उसमें सब में ये मैंने कर दिया है। अभी जाम कैसे भरना है इसमें वो एक बार आपको दिखा देता हूँ। जाम जो रहता है वो आपके वर्किंग टेबल के ऊपर आप ले लीजिए, उसको प्रॉपर मसल ले, क्योंकि उसमें दाना दाना रहता है ना, वो पूरा निकलना चाहिए। तो कुकीज़ खाने के टाइम वो कभी-कभी लगता है तो उससे अच्छा नहीं लगता है। तो आपको क्या करना है, वो प्रॉपर जाम मसलना है प्रॉपर। फिर आपके पास आइसिंग बैग होगा, उसके अंदर वो प्रॉपर भर ले। उसके बाद नीचे से काट के आपको कितना डालना है वो भी देखिए, थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा आपको डालना नहीं है जाम। ऐसे ही मैं पूरे कुकीज़ जो बनाया है उसमें मैं भर देता हूँ। उसके बाद क्या करेंगे, ये हमारा ऑरेंज ब्रांड का ओवन है, उसमें हम लोगों ने ये टाइमर लगा के पहले से प्री हीट किया हुआ था, उसके बाद टाइमर लगाया है तो टाइमिंग हम लोगों ने पंद्रह मिनट का लगाया लगभग। इसमें आपको ध्यान में रखना है कि आपको 190 डिग्री के ऊपर आपका टेम्परेचर नहीं जाना चाहिए। आपको 190 के नीचे होगा चलेगा 190 के ऊपर नहीं होना चाहिए। टाइमिंग जो है अप्रॉक्सीमेटली 15 मिनट लगता है। सेम चीज़ हम लोगों ने नीचे के डेक में भी रखा है कुकीज़। अभी थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो अपना कुकीज़ रेडी हो गया, टाइमर बज गया है। तो टाइमर बजने के बाद देखते हैं कि कुकीज़ बना है क्या नहीं है, एक बार चेक कर लेते हैं सामने। तो ओके है। अब ये हम लोगों ने बाहर निकाला है, तो ठंडा करने के लिए रखेंगे। कभी भी ध्यान में रखिए कि आपका बेकिंग हुआ कोई भी प्रोडक्ट होगा वो गोल्डन कलर जैसा होना चाहिए, जैसे कि ये परफेक्टली आपको दिख रहा है। ये कभी भी आपको चेक करना है, टाइमिंग के ऊपर आपको नहीं जाना है, ध्यान में रखिए। कभी-कभी टाइमिंग के हिसाब से कम ज़्यादा बेकिंग हो सकता है, आपको वो चेक करना है, गोल्डन कलर आना चाहिए। उसके बाद आपको ये ज़्यादा जलाना नहीं है। ये अभी चारों ट्रे जो है हम लोगों ने बाहर निकाले, तो आप देख सकते हैं परफेक्ट कुकीज़ बना हुआ है। ऑरेंज के ब्रांड के मिक्सर में मिक्सिंग किया है, ऑरेंज के ब्रांड के ओवन में बेकिंग किया है। ऐसे ही कुकीज़ बनाने हैं और भी बेकरी के प्रोडक्ट प्रॉपरली बेक होने चाहिए तो हमें कॉल कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।